आध्यात्मिक आपका पैर है और भौतिक हाथ दोनों ही जरूरी हुए ना। ये हाथ भौतिक है और ये पैर जो है ये आध्यात्मिक है। आध्यात्मिक ज्ञान आपका पैर है। ये ये हाथ जो है ये भौतिक है। पैर, हाथ, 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 पैर, पैर, पैर।
इस बच्चे का नाम है ABHINAV ARORA। वैसे तो आप सब इसे जानते ही होंगे, पर मैं आपको बता दूं कि इसके बहुत सारे फॉलोअर्स और फैंस हैं और आजकल ये यंगेस्ट बाबा के रूप में बहुत viral हो रहा है और इंडिया में जो जितना पॉपुलर होता है उसकी उतनी ही ट्रोलिंग होती है। इसके इंस्टाग्राम पर बहुत ट्रोलिंग कमेंट्स आते हैं। जब इसकी ट्रोलिंग शुरू हुई तो इसके पापा ने इसकी इमेज सुधारने के लिए कुछ पॉडकास्ट एंड इंटरव्यूज करने शुरू किए, जिसका मोटिव था कि जो भी लोग ABHINAV ARORA को ट्रोल कर रहे हैं उनका मुंह बंद करवाया जा सके। इसके कमेंट्स में लोग ये बोलते हैं कि स्कूल जाया कर, तो इसे क्लियर करने के लिए इसने पॉडकास्ट में ये बोलना शुरू कर दिया।
विद्यालय में पूरा दिन मेरा अच्छा जाता है। विद्यालय में मेरा पूरा दिन उत्तम जाता है। विद्यालय में हर दिन अच्छे से अच्छा जाता है। विद्यालय में मेरा पूरा दिन उत्तम जाता है।
ये बच्चा एक नंबर का रट्टू तोता है, हर एक इंटरव्यू में सेम जवाब देता है और तो और सभी इंटरव्यूज में इसको फर्क नहीं पड़ता।
मुझे फर्क नहीं पड़ता कि जमाना क्या कहता है, मुझे तो ये पता है कि कान्हा मुझे अपना कहता है। मुझे नहीं फर्क पड़ता कि जमाना, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे फर्क नहीं पड़ता।
जैसा कि आपने देखा होगा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, पर खुद को रिलीजियस दिखने के लिए ये उन्हें गलत नहीं बोलता, बस हेट छुपाने के लिए हर इंटरव्यू में ये लाइन बोलता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता। इसके पापा अच्छे से जानते हैं कि बिजनेस मॉडल कैसे काम करता है, उसे पता है इंटरव्यू में कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं, इसलिए हर इंटरव्यू में एक जैसा जवाब देकर ये अपनी जान छुड़वा लेता है। इस बच्चे को ये भी नहीं पता कि कैमरे पे कैसे बिहेव करना है। जैसे इस आगे की वीडियो में देखो, उसका होस्ट साइड में बैठा है और ये क्या हरकतें कर रहा है।
गाली गलौच नहीं करना चाहिए। हम जिस संस्कृति में हैं और जो कम उम्र में फर्स्ट सेकंड क्लास से जो सिलेबस बच्चों का शुरू हो जाता है उसमें।
जब मैंने ये इंटरव्यू देखा तो मेरा हंस हंसकर पेट दुखने लग गया। आप भी देखकर थोड़ा हंस लो, आप भी अपना पेट थोड़ा सा दुखा लो। और ये इतना ज़्यादा शाना है कि ये इंटरव्यूज़ में ऐसे दिखाता है जैसे कि वो ये सब अपने लिए नहीं कर रहा, बल्कि वो सब कुछ तुम्हारे लिए कर रहा है ताकि तुम उसके थ्रू भगवान से मिल सको।
का कोई भ्रम नहीं है कि लोग मेरे साथ फोटो खिंचवा रही हैं। मैं तो ये सोचता हूँ कि लोग मेरी भक्ति से ठाकुर जी के साथ फोटो खिंचवा रही हैं। जो भी मेरे फॉलोअर हैं वो मेरे फॉलोअर नहीं है, वो तो मेरे ठाकुर जी के फॉलोअर हैं।
देख के साफ पता लगता है कि स्मार्टली वो सबको ये बोल रहा है कि अगर तुम मुझसे मिले तो तुम बेसिकली भगवान से मिल रहे हो।
मतलब सब कुछ भगवान पे डाल दो, तुम पे कोई डाउट नहीं करेगा। मुझे लगता है अभिनव के पापा ये भी कंट्रोल करते हैं कि इंटरव्यूअर्स या पॉडकास्ट होस्ट कौन-कौन से क्वेश्चन उससे पूछ सकते हैं। उसे पता है या तो वो इसकी पर्सनल लाइफ के बारे में पूछेंगे या सभी उससे उसका डेली रूटीन पूछेंगे।
साढ़े तीन बजे जग जाता हूँ। मैं साढ़े तीन बजे, साढ़े तीन बजे, मैं सुबह साढ़े तीन बजे, मैं साढ़े
फिर वो पूछेंगे नॉन वेजिटेरियन फूड क्यों नहीं खाना चाहिए, जिसके जवाब में वो ये सब कहता है।
आप अपने किसी प्रियजनों की उंगली काट करके खा सकते हैं। आप अपने प्रियजनों की उंगली काट कर, आप अपने प्रियजनों की उंगली काट।
अभी भी कुछ झंडू लोगों को लग रहा होगा कि तो क्या हो गया अगर एक जैसा जवाब दे रहा है तो। अगर तुमको भी ऐसा लग रहा है तो तुम बहुत छू हो। मुझे ये भी लगता है कि अभिनव के पिता के बिजनेस मॉडल की टारगेट ऑडियंस यंग लोग हैं। अभी भी कुछ झंडू लोगों को लग रहा होगा कि तो क्या हो गया अगर एक जैसा जवाब दे रहा है तो। अगर तुमको भी ऐसा लग रहा है तो तुम बहुत छू हो। मुझे ये भी लगता है कि अभिनव के पिता के बिजनेस मॉडल की टारगेट ऑडियंस यंग लोग हैं, क्योंकि वो हर इंटरव्यू में बोलता है कि ओल्ड एज में भक्ति करना भक्ति नहीं है।
यदि आप पचास साल की उम्र में भक्ति करने लगे हो तो भक्ति नहीं है। यदि आप पचास साल की उम्र में, यदि आप पचास साल की उम्र में
अगर आप पचास साल की उम्र में करने लगे तो वो भक्ति नहीं है।
भक्ति तो कम उम्र से ही शुरू कीजिए।
Smart, very smart. अगर आपने भी कोई बिजनेस सीखना है तो अभिनव के पिता से सीखो, और वो अभिनव को इस तरह से सिखाते हैं जिससे लोगों को लगे कि ये सब वो नहीं सिखा रहे हैं, ये सब उसे अपने आप आया है।
कृपा हुई मुझ पर कि मैं अपने आप से भक्ति करने लग गया और राधा रानी ने ही मुझे इस उद्देश्य से इस धरती पर भेजा है। श्री राम जी ने सिखाया है मुझे ये सब।
ये एक ऐसी चीज है जो हमने अभिनव पर नहीं थोपी।
इसके पिता ही इसे ये सब सिखा रहे हैं। मुझे इसके इंटरव्यूज देख के समझ में आ गया था, क्योंकि जब अभिनव इंटरव्यूज करता है तो वो भी उसके पिता का फार्मूला ही यूज करता है। जैसे कुछ समझाने के लिए वो बोलेगा कि मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ।
मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ। मैं आपको एक कहानी से समझाता हूँ।
एक कहानी से आपको इस बात के बारे में बताता हूँ।
अभिनव के पिता एक पब्लिक स्पीकर है और शायद अभिनव में ये गुण उसके पिता से ही आया है, लेकिन कभी-कभी उससे कोई अलग क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो वो सुन्न हो जाता है। जैसे कि एक पॉडकास्ट में उससे पूछा गया,
जब आप किसी को देखते हो तो आपके दिमाग में क्या ख्याल आता, आपके दिमाग में क्या ख्याल आता है?
<laughs>
<laughs> बताइए,
ये तो आउट ऑफ सिलेबस है।
कैसे पता चला आपको कि आप पर विशेष कृपा है?
कि राधा रानी ने मुझे अपना भक्त बनाया।
पर कैसे पता चला?
देखिए ठाकुर जी तो मेरे भाई हैं।
ये तो आउट ऑफ सिलेबस।
नया क्वेश्चन आते ही वो फंस जाता है। वो तो भाई बच्चा है, उसे पता भी नहीं है कि वो क्या बोल रहा है, क्या कर रहा है, पर यह पक्का है कि उससे ये सब बुलवाया जा रहा है कि ये सभी नॉलेज मुझे भगवान ने दी है।
और श्रृंगार करके मुझे विश्वास ही नहीं होता। श्रृंगार करके विश्वास ही नहीं होता। श्रृंगार करके मुझे विश्वास ही नहीं होता। श्रृंगार करके विश्वास ही नहीं होता।
2020 और 2021 के बीच में तरुण अरोरा, जो अभिनव के पापा हैं, उन्होंने एक आइसक्रीम कंपनी खोली जिसका नाम था फालूदा एक्सप्रेस, जिसमें उन्होंने लोगों को बोला कि तुम हमको तीन लाख सतासी हजार रुपए दो और बदले में हम तुमको तीन चार आइसक्रीम कार्ड देंगे।
तो तीन लाख सत्तासी हज़ार रुपये का शुल्क है, जिसमें हम चार कार्ड्स उन्हें देंगे।
इस बिजनेस को प्रमोट करने के लिए उन्होंने कुछ एड्स बनवाए। इन एड्स में उनका मेन हीरो था ABHINAV ARORA।
फ़ोन बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते आप?
नहीं।
मैं आपसे बहुत नाराज, मुझे कुछ भेजना मेरे जैसा स्वीट स्वीट।
तो इस एड में अभिनव के कपड़े भी बाकी बच्चों जैसे हैं और उसके रूम में बच्चों वाले खिलौने भी हैं। और अगर आप उसके अभी के वीडियोस देखोगे तो इनमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। उसकी भाषा भी अलग है। उस एड में वो वर्ड यूज कर रहा है जैसे गॉड।
डॉक्टर की इम्पोर्टेंस गॉड से भी ज्यादा होती है।
अब तुम लोग उसके मुंह से ये गॉड शब्द कभी नहीं सुनोगे। वो हमेशा बोलता है राधा रानी नंद किशोर बिहारी जी। उस वीडियो में अपनी मम्मी को एड्रेस करने के लिए वो बड़े प्यार से बोल रहा है मम्मा,
सुपर मम्मी है तू मेरी।
लेकिन अब उसके मुंह से सिर्फ मैया निकलता है।
और मेरे मैया ने मेरे साथ कंडीशंस रख रखी है। मैया ने मेरे पास परसेंटेज रखी हुई है।
अब तुम में से कुछ सोच रहे होंगे कि अरे तब तो वो बहुत ही छोटा था, तब से भक्ति थोड़ी शुरू की होगी, वो तो धीरे धीरे जब बड़ा हुआ तब शुरू की होगी। लेकिन अभिनव के हिसाब से
मैं जब बोलने लगा था तब से ही भक्ति करना शुरू कर दिया।
तो देखो ये दोनों लाइफस्टाइल्स में एक तो पक्का ही फेक है। अब तुम में से कुछ बोलोगे कि अरे वो तो एक ऐड था, उससे वो सब चीज़ें करवाई गई हैं, बुलवाई गई हैं, वो स्क्रिप्टेड था सब कुछ। तो तुम्हारे पास कौन सा प्रूफ है कि जो चीज़ें वो अभी कर रहा है वो भी स्क्रिप्टेड नहीं है, वो भी उससे बुलवाई या करवाई नहीं जा रही है। अभिनव के पापा ने फालूदा एक्सप्रेस को प्रमोट करने के लिए एक यूट्यूबर से ऐड करवाया था। फालूदा एक्सप्रेस का प्रमोशन एक चैनल से करवाया था जिसका नाम है जनता जंक्शन। उसने अभिनव के पापा के लिए एक दो नहीं बल्कि 35 वीडियोस बनाए। ये सारे वीडियोस अभी भी उनके चैनल पे है। 35 वीडियोस में से एक वीडियो में वो जनता जंक्शन का होस्ट फालूदा एक्सप्रेस के कस्टमर्स का जेन्युइन रिव्यू लेने जाता है। और उस दिन उनका रैंडम कस्टमर जानते हो कौन था? ABHINAV ARORA।
क्या नाम है छोटू?
अभिनव।
रोज खाते हो उधर आके?
हाँ।
रोज खाते हो?
हाँ।
एक तरुण अरोड़ा जी की फ्रेंड है तो वो ऑब्वियसली वहाँ से रोज़ गुजरती ही होगी, और साथ में शायद अ, अभिनव की सिस्टर भी है। तो बेसिकली ये पूरी फैमिली वहाँ पर कस्टमर बन के खड़ी हुई है।
कैसा लग रहा?
बढ़िया बढ़िया।
बहुत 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 स्वाद है।
अ, कहाँ रहती हैं आप मतलब?
हम रोज यहाँ से निकलते हैं, वॉक करते हैं और रोज खाते हैं हम यहाँ पे।
मैं ये नहीं बोल रहा कि उनके फ्रेंड एंड फैमिली की कोई गलती है, यहाँ पे वो तो बस सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन जैसा कि वो भैया ने कहा कि ये तो जेन्युइन कस्टमर्स है, अभिनव के पापा की कंपनी के बारे में लोग नेगेटिव बोल रहे थे कि उन्होंने ये फालूदा एक्सप्रेस वाले बिजनेस में इन्वेस्ट किया और ये उनके पैसे लेके भाग गए। लेकिन मैं ये सब कमेंट्स देख के उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकता, तो मैंने थोड़ी सी और रिसर्च की। थोड़ा रिसर्च करने के बाद मुझे मिला कि सच में तरुण अरोरा ने पैसे लिए, लेकिन रिटर्न में आइसक्रीम कार्ट नहीं दी। इस केस के वर्डिक्ट में तरुण अरोरा को दोषी करार दिया गया। ये सब होने के कुछ सालों बाद उन्होंने किया टेड टॉक, जिसमें उन्होंने अपनी फेलर्स के बारे में बताया, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने बेस्ट सक्सेसफुल बिजनेस के बारे में नहीं बताया, जो अभिनव अरोड़ा ही है।
ऐसा करना हमें निजी तौर पर अच्छा इसलिए लगता है ताकि आपको ये मालूम चल सके कि कोई अगर कोई सामान बेच रहा है, वहाँ पर कोई खाने वाला है, जेन्युइन खाने वाला।
मुझे ब्रांड डील्स करने से प्रॉब्लम नहीं है, बस अपने बच्चे से ये मत बुलवाइए कि उसे इस दुनिया से कुछ नहीं चाहिए, वो छोटी सी कुटिया में रहेगा।
रसिकन की झूठी प्रसादी पा करके अपने जीवन का गुजारा करूँगा। महल भी छोड़ दूँगा, लेकिन मैं ब्रज की कुटिया में रह लूँगा।
कैसे उसे चीज़ें सिर्फ रटाई गई है। और देखो, जो गरीब लोग हैं, जो बिल्कुल ही हताश लोग हैं ना, वो लोग अपनी प्रॉब्लम लेके आते हैं। तुम लोगों को क्या लगता है ये जो इवेंट्स होते हैं ये फ्री में होते हैं? चलो ठीक है, अगर वो पैसे ले भी रहे हैं तो वो अपने भक्तों को रिटर्न में क्या दे रहे हैं? और ये बच्चा इतना भोला है, इससे अगर आप थोड़ा इधर उधर का क्वेश्चन पूछ लो तो वो घबरा जाता है।
सेल्फी खिंचाओ, कोई कहता है मेरे साथ सेल्फी खिंचाओ, तो आप परेशान नहीं हो जाते हैं? होते हैं परेशान?
नहीं।
नहीं।
अगर तुम लोग को दिख रहा है कि कैसे वो बार बार पीछे देख रहा है कि भाई मुझे बताओ मैं क्या बोलूं, और एक बार तो उसके लिप्स देख के मुझे सच में लगा कि उसने बोला कि मैं क्या बोलूं।
अच्छा, अब ये मुझे बताइए, क्या हुआ, कुछ दिक्कत हो रही है फोन में?
नहीं नहीं, अब ठीक है।
तो ये बच्चा जिसकी बातें सुनने के लिए कोई गरीब आदमी पता नहीं कितनी दूर से आया होगा, कितने पैसे खर्च करके आया होगा, तो ये उनकी प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करेगा? वो तो बस उनके सामने रटा हुआ कोई श्लोक बोल देगा। तो यहाँ पे किसी के पैसे वेस्ट हुए कि नहीं, यही मेन प्रॉब्लम है। ये सब अगर अभी नहीं रुका तो ये जो फेक बाबा जी धर्म को सच में मजाक बना देंगे। इन्होंने अपने आप को मीम बना लिया है। भाई लोग इनको सब्सक्राइब करते हैं ताकि इनकी क्लिप्स से मीम बना सके। और ये फेक बाबा अपने साथ हमारे रिलीजन को भी डुबा रहे हैं। इसलिए धर्म को डिफेंड करो, ह्यूमंस को नहीं। अंधा नहीं होना है। मैं अभिनव के पापा को यही बोलूँगा कि प्लीज़ उससे उसका बचपन तो मत लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज़ है उसकी लाइफ का, वो सब कुछ मिस कर देगा। और अगर आपको लगता है कि मैं गलत हूँ तो आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि
मुझे फर्क नहीं पड़ता। मुझे नहीं फर्क पड़ता। मुझे फर्क नहीं पड़ता। मुझे फर्क नहीं पड़ता। मुझे फर्क नहीं पड़ता।
आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।